Hello Students, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, आप जो कॉलेज में एडमिशन लेने जा रहे हैं GGU गुरु घासीदास विश्वविद्यालय bilaspur में, उसमें क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं आपके लिए। तो यहाँ पे जो भी फैसिलिटीज़ है पूरा मैं ए टू जेड बताऊँगी, तो मेरे इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखते रहें। सबसे पहले तो आपका जो कैंपस है वो सिक्स डबल फाइव एकड़ का कैंपस है। उस कैंपस में आपके यहाँ पे एकेडमिक कॉम्प्लेक्स है, कंप्यूटर सेंटर है, हॉस्टल बॉयज़ और गर्ल्स के लिए अलग-अलग, एडमिनिस्ट्रेटिव विंग है, गेस्ट हाउस है, फॉरेस्ट्री कॉम्प्लेक्स है, वार्डन क्वार्टर है, स्टाफ क्वार्टर है, वीसी लॉग है, रजिस्ट्रार बंगलो है, बिल्डिंग फॉर मैनेजमेंट और ये सब कुछ है। यह जैसे कि आपके काम की चीज़ लाइब्रेरी है, फिजिकल रूरल टेक्नोलॉजी के लिए अलग है, teaching डिपार्टमेंट, ये सब कुछ। अब लाइब्रेरी है, जो लाइब्रेरी है वो आपकी लाइब्रेरी में यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि वहाँ पे 500 से ज़्यादा लोग एक बार में बैठ सकते हैं, इतनी बड़ी लाइब्रेरी है। बुक्स जो है 1.28 लाख बुक है, 4000 जर्नल्स हैं, 1264 पीएचडी थीसिस भी मिलेंगे आपको, ठीक है। यहाँ पे फिर लिखा हुआ है कि 32 डिपार्टमेंटल लाइब्रेरीज हैं आपके, और यहाँ पे लिखा है वो इंटरनेट एंड वाईफाई बेस्ड है। अब, अब हम जाते हैं कंप्यूटर सेंटर्स पे। ये कंप्यूटर सेंटर है आपका वहाँ पे, ठीक है, जहाँ पे B S N L broadband connectivity लगी हुई है, मतलब बी एस एन एल का नेट चलता है, ये लिखा हुआ है, ठीक है। फुल्ली वाईफाई कैंपस है, इंटरनेट चलते रहता है, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो women study and development centre है। ये जो सेंटर है वो इसलिए बनाया गया है ताकि कोई जेंडर पे कोई इक्वालिटी बनी रहे, मतलब कोई मेल फीमेल में डिफरेंस ना करे और कभी कुछ हो तो वुमेन वहाँ पे जा सकती है। ये बताने की यहाँ पे कोशिश कर रहा है। जहाँ पे एक मैम है डॉक्टर अन्नपूर्णा सक्सेना, वहाँ की डायरेक्टर है। फिर है ये नीचे ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेल। इसका मतलब ये होता है कि जहाँ पे आपका जब कंपनीज आती हैं कैंपस के लिए, आपको लेके जाने के लिए जॉब्स जो प्रोवाइड करती है, तो उस समय आपको कुछ स्किल्स सीखने की ज़रूरत होती है, वो ये ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेल करवाती है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि यहाँ पे कौन-कौन सी कैंपस आ चुकी है, like S T G international, Kolkata Sterling resort, Godrej, B Wipro आई थी, टी सी एस आई थी, ये सब कुछ आ चुकी है।
प्रोक्टिनॉल बोर्ड है, ये क्या है? ये यहाँ पे अगर कोई रैगिंग वगैरह करा होता है तो वो रैगिंग से बचने के लिए या फिर कोई पनिश करते हैं तो उससे रिलेटेड यहाँ पे कुछ चीज़ें बताई जाती हैं। नेशनल सर्विस स्कीम, यहाँ पे ये जो है लाइक इस वाले में 300 स्टूडेंट का स्ट्रेंथ रहता है। यहाँ पे like plantation, blood donation, seminar, essay writing, quiz, debate ये सब कराते हैं। हेल्थ सेंटर जहाँ पे आपका हेल्थ चेकअप रहता है, जहाँ पे एक स्टाफ और एक ही डॉक्टर बैठे होते हैं। S T S C cell है, जो S T S C category को अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो यहाँ पे जा सकते हैं। फिर नीचे आप जाएंगे तो स्पोर्ट्स के लिए अलग से आपके पास बना हुआ है। कैंटीन फैसिलिटीज़ हैं आपकी जो ten to five P M चलती है। फिर ऑडिटोरियम है जहाँ पे 800 ऑडियंस बैठ सकते हैं। पोस्ट ऑफिस और बैंक है, तो बैंक में आपके पास Punjab national bank, bank of India, post office है वहाँ पे। एटीएम फैसिलिटीज़ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक का कैंपस के अंदर ही। स्टाफ क्वार्टर्स है वहाँ पे। फिर विश्वविद्यालय गेस्ट हाउस है, जैसे कि अगर कोई सेमिनार वगैरह कराने बाहर से आते हैं या फिर कोई आपके पेरेंट्स वगैरह, तो वहाँ पे रहने के लिए है। हॉस्टल फैसिलिटीज़ है तो 4 हॉस्टल है, 3 बॉयज़ के लिए और एक गर्ल्स के लिए, सेपरेट सेपरेट है, अलग अलग है। बॉयज़ में 700 लोग रह सकते हैं और गर्ल्स में 430 लोग रह सकते हैं, ये लिखा है यहाँ पर। फिर स्टूडेंट क्रिएटिविटी सेंटर है एक, जहाँ पे आप टेबल टेनिस, चेस वगैरह खेल सकते हैं। फिर इक्वल अपॉर्चुनिटी सेल है जो कि क्या कोचिंग वगैरह प्रोवाइड करती है S T S C, minorities, O B C के लिए, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से रिलेटेड, ये वहाँ पे है। तो ये था सब कुछ जो फैसिलिटीज़ आपके GGU के कैंपस में है। कैंपस मतलब आप जो कॉलेज का कैंपस होता है वहाँ पे ये सारी फैसिलिटीज़ हैं। तो आई होप आप लोग को मेरे ये वीडियो समझ में आया होगा। तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल online learning को सब्सक्राइब नहीं किया आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए, तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.